नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जॉब करते हुए अपने पीएफ अकाउंट से Advance Claim के जरिए पैसा निकाल सकते हैं और Advance Claim करने के लिए हमें Advance Reason को सिलेक्ट करना पड़ता है और पीएफ अकाउंट में कई सारे Advance Reason अवेलेबल है और इन्हीं सब Advance Reason पर ही निर्भर करता है कि Advance Claim के जरिए आपको कितना पैसा मिलेगा। तो अगर आप Advance Claim करते समय एक सही Advance Reason को सिलेक्ट करते हैं तो आपको उतना पैसा मिल सकता है जितना पैसा आप निकालना चाहते हैं। वहीं अगर आप Advance Claim करते समय एक गलत Advance Reason सिलेक्ट कर लेते हैं तो आपका क्लेम रिजेक्ट भी हो सकता है। इसलिए Advance Claim करते समय सही Advance Reason को सिलेक्ट करना बहुत ही जरूरी है। तो आज के इस वीडियो में भी जानेंगे कि Advance Claim करते समय सही Advance Reason को कैसे सिलेक्ट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों, Advance Claim करते समय सही Advance Reason सिलेक्ट करने से पहले आपको दो बातें पता होनी चाहिए। पहली बात तो ये कि आप जॉब करते हुए अपने पीएफ अकाउंट से Advance Claim के जरिए पैसा क्यों निकालना चाहते हैं और कितना निकालना चाहते हैं। और दूसरी बात, जैसा कि मैंने आपको बताया कि पीएफ अकाउंट में कई सारे Advance Reason अवेलेबल है, तो पीएफ अकाउंट में जितने भी Advance Reason है उन सभी Advance Reason के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो पहले तो आप ये पता करें कि Advance Claim के जरिए आप कितना पैसा निकालना चाहते हैं और क्यों निकालना चाहते हैं। उस हिसाब से आप Advance Claim करते समय एक सही Advance Reason को सिलेक्ट करें। उसके बाद आप ये पता करें कि पीएफ अकाउंट में जितने भी Advance Reason है उन सभी के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो पीएफ अकाउंट में जितने भी Advance Reason है वो कुछ इस तरह है। पहला है non receipt of wages two month, दूसरा है नेचुरल क्लाइमेट्स, तीसरा है इलनेस, चौथा है advance for continuous unemployment for above one month, पांचवा है परचेस ऑफ हैंडीकैप इक्विपमेंट, छठा है पावर कट, सातवां है 90% विड्रॉल बिफोर रिटायरमेंट, आठवां है मैरिज और नौवां है हायर एजुकेशन, दसवां है construction of house advance reason. अब मान लीजिए कि दो पीएफ मेंबर थे, इनमें से पहला वाला जो पीएफ मेंबर थे उसे मेडिकल इमरजेंसी के चलते पैसों की जरूरत है, इस कारण से वो अपने पीएफ अकाउंट से Advance Claim के जरिए पैसा निकालना चाहता है। और दूसरा वाला जो पीएफ मेंबर थे उसे अपना घर खरीदना है या फिर अपना घर बनवाना है, इस वजह से उसे पैसों की जरूरत है और वो Advance Claim के जरिए अपने पीएफ अकाउंट से पैसा निकालना चाहता है। तो जो पहले वाला पीएफ मेंबर थे जिसे मेडिकल इमरजेंसी के चलते पैसों की जरूरत है उसे Advance Claim करते समय इलनेस Advance Reason को सिलेक्ट करना चाहिए। ये Advance Reason उसके लिए सही Advance Reason होगा। और जो दूसरा वाला पीएफ मेंबर थे जिसे घर बनवाना है या घर खरीदना है उसे Advance Claim करते समय construction of house advance reason को सिलेक्ट करना चाहिए।
ये Advance Reason उस दूसरे वाले पीएफ मेंबर्स के लिए एक सही Advance Reason होगा। इसी तरह से अगर आपको मेडिकल इमरजेंसी के चलते पैसों की जरूरत है तो आप Advance Claim करते समय इलनेस Advance Reason को सिलेक्ट कर सकते हैं। वहीं अगर आपके घर में किसी की शादी है या फिर पीएफ मेंबर्स की खुद की शादी है और उसे पैसों की जरूरत है तो मैरिज Advance Reason के जरिए अपने पीएफ अकाउंट से पैसा निकाल सकता है। वहीं अगर पीएफ मेंबर्स को अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए पैसों की जरूरत है तो हायर एजुकेशन वाले Advance Reason को सिलेक्ट करके अपने पीएफ अकाउंट से पैसा निकाल सकता है। तो कहने का मतलब यह है कि पीएफ अकाउंट में जितने भी Advance Reason अवेलेबल है उन सभी Advance Reason को उनके नाम से आप समझें और Advance Claim करते समय एक सही Advance Reason को सिलेक्ट करें। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के जरिए बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।